तो बात इंडी गठबंधन की। इंडी गठबंधन में नए गृह युद्ध की। मध्य प्रदेश के चुनावी नतीजों से पहले एग्जिट पोल ने अलायंस के लिए अलार्म बजा दिया। माना यह जा रहा है कि समाजवादी पार्टी की वजह से congress को बड़ा नुकसान हो सकता है। ग्वालियर और चंबल से लेकर महाकौशल तक अखिलेश के इंतकाम की गूंज सुनाई दे सकती है। कमलनाथ को अखिलेश वखिलेश वाला कमेंट याद होगा आपको, वही कमेंट महंगा पड़ सकता है।
बहुत चालू पार्टी है congress, सावधान रहोगे कि नहीं रहोगे? बंसल जी बेबंद में दुखी थे, congress ने धोखा दे दिया। अरे जब हमें धोखा दे दिया तो तुम कहां के बंसल हो?
एग्जिट पोल ने इंडी गठबंधन के भीतर उबाल लाने का मुहूर्त तय कर दिया है। congress और समाजवादी पार्टी के बीच नई सिर फुटव्वल की नौबत आने वाली है। 3 दिसंबर को आने वाले नतीजों में अगर मध्य प्रदेश में अखिलेश यादव की पार्टी ने congress का खेल बिगाड़ दिया तो इंडिया अलायंस के भीतर आर पार का नया दौर शुरू हो सकता है, जिसके लक्षण अभी से दिखने शुरू हो गए हैं, क्योंकि अखिलेश की वजह से कमलनाथ के सपने पर खतरा मंडराने लगा है।
हम एक अच्छा प्रदर्शन करने जा रहे हैं। 2018 में बिना हमारे सरकार नहीं बनी थी और 2023 में भी यही देखने को मिलेगा आपको, एक मजबूत स्थिति में समाजवादी पार्टी दिखेगी।
एमपी के जिन इलाकों में समाजवादी पार्टी का अच्छा खासा असर रहा है, वहां congress को झटका लगता दिख रहा है। 34 सीटों वाले ग्वालियर चंबल क्षेत्र में एग्जिट पोल के मुताबिक 2023 में congress को मिल रही हैं 18 से 20 सीटें, जबकि 2018 में चुनावी नतीजे में congress को यहां 26 सीटें हासिल हुई थी। 38 सीटों वाले महाकौशल में इस बार एग्जिट पोल के मुताबिक congress को 19 से 22 सीटें मिलने का अनुमान है, जबकि 2018 में उसे इस क्षेत्र में 24 सीटें मिली थी।
आर पार के इस मुकाबले में अगर समाजवादी पार्टी ने congress की आधा दर्जन सीटों पर भी जमीन खिसकाई तो बड़ा खेल होते देर नहीं लगेगी।
प्रादेशिक नेतृत्व ना मध्य प्रदेश का केंद्रीय नेतृत्व की बात सुन रहा है, ना उत्तर प्रदेश का नेतृत्व है वो केंद्रीय नेतृत्व की बात सुन रहा है। तो ये तो congress party को तय करना है कि वो क्या करने जा रहे हैं और किस तरीके की बयानबाजी congress party के, चाहे मध्य प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष हो चाहे उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष हो, शुरुआत जिन्होंने की है चीजों को वापस समेटना भी उन्हीं को है।
मुझे नहीं लगता कि समाजवादी पार्टी या कोई भी पार्टी इसमें आएगी, पर क्या है कि राष्ट्रीय स्तर पर ये वोट परसेंटेज बढ़ाने के लिए ये लोग रखते हैं यहाँ।
सबने देखा कि मोदी को मिलकर हराने की सौगंध खाने वाली एसपी और congress के बीच एमपी में चुनावी गठबंधन नहीं हुआ। अखिलेश पूरी तैयारी करके बैठे थे, लेकिन उनके मुताबिक congress ने गच्चा दे दिया। अखिलेश यही बात पूरे चुनाव दोहराते रहे और बदले में कमलनाथ उनके नाम पर अखिलेश वखिलेश कहते रहे।
सर, सारी टिकट आ गई है सर, क्या कहना चाहेंगे, किस तरीके का माहौल है प्रदेश में?
बहुत बढ़िया माहौल है, सब जगह लोग फोन करके कह रहे हैं, बहुत उत्साह है और जितनी संख्या से हम सोच रहे थे हम जीतेंगे, अब हम उससे ज़्यादा जीतेंगे।
सर, अखिलेश यादव ने आरोप लगाया कि congress ने धोखेबाजी की।
अरे भाई छोड़ो अखिलेश, अरे भाई छोड़ो अखिलेश।
इस अपमान के बाद अखिलेश भूल गए कि इंडी गठबंधन का 2024 वाला यूपी प्लान क्या है। वो ये भी भूल गए कि गठबंधन की योजना तो मोदी लहर रोकने के लिए यूपी में समाजवादी पार्टी और congress के गठबंधन के दम पर बिसात बिछाने की है। समाजवादी पार्टी के मुखिया ने congress के खिलाफ गुस्से में आग उगलना शुरू किया तो फिर रुके नहीं।
समाजवादी पार्टी पूरे मध्य प्रदेश में दिखने वाली है और हम आपको भरोसा दिलाते हैं, पिछले कई दिनों से हम लोग लगातार यहाँ प्रचार कर रहे हैं। जब से प्रचार शुरू हुआ है हम लोग मध्य प्रदेश से नहीं हटे हैं।
अब भले ही एग्जिट पोल के मुताबिक समाजवादी पार्टी को मध्य प्रदेश में कोई सीट मिलती नजर नहीं आ रही है, लेकिन congress को नुकसान होता हुआ जरूर दिखाई दे रहा है।
समाजवादी पार्टी ने एमपी में इस बार 71 सीटों पर चुनाव लड़ा था। ये 71 सीटें एमपी की कुल 230 सीटों का करीब 30% हैं। अखिलेश ने करीब 14 जगहों पर जाकर खुद प्रचार किया था और इस दौरान उन्होंने 15 सीटें कवर की। ग्वालियर, चंबल और विंध्य इलाके से लेकर बुंदेलखंड तक में समाजवादी पार्टी ने सबसे ज्यादा ताकत लगाई। अगर इन इलाकों में समाजवादी पार्टी ने खुद खाता नहीं भी खोला तो यह तय है कि congress का बड़ा नुकसान वो करेगी। 2018 में अखिलेश यादव ने एमपी में एक सीट जीती थी, तो इस बार एग्जिट पोल के मुताबिक खाता खुलना मुश्किल दिख रहा है। टाइम्स now Navbharat और ईटीजी रिसर्च के एग्जिट पोल के मुताबिक बुंदेलखंड में अन्य के खाते में 0 से 1 सीट, ग्वालियर चंबल रीजन में 0 से 1 सीट, मध्य भारत में अन्य को कोई सीट नहीं, महाकौशल में 0 से 1 सीट, मालवा निमाड़ में कोई सीट नहीं और विंध्य क्षेत्र में 1 से 2 सीटें मिलने का अनुमान है। पूरे एमपी का आंकड़ा इस लिहाज से अन्य के खाते में 1 से 5 सीट आने का है। इस अन्य के आंकड़े में एसपी से लेकर बीएसपी और निर्दलीय तक शामिल हो सकते हैं। इससे समझा जा सकता है कि राज्य में किस कदर congress और bjp में सीधी टक्कर है और इसमें एक एक वोट की खासी अहमियत होगी।
जब मजबूत नेता होते हैं तो उनकी अपनी एक बात होती है, क्योंकि जनता की उनको चिंता होती है, जनता के विकास की चिंता होती है, देश की चिंता होती है, राष्ट्र को आगे ले जाने की चिंता होती है। तो हो सकता है आपसी मतभेद तो हो सकते हैं, लेकिन मनभेद नहीं है।
congress को यह आशंका पहले से ही है कि समाजवादी पार्टी 72 यानी करीब 30% विधानसभा सीटों पर उसका खेल खराब कर सकती है। इसके पीछे की मजबूत वजह भी समझिए।
मध्य प्रदेश में congress और bjp के बीच कांटे का मुकाबला है। ज्यादातर सीटों पर जीत और हार का अंतर कुछ हजार या कुछ सौ वोटों का रह सकता है। अगर समाजवादी पार्टी bjp विरोधी वोटरों को अपने पाले में खींचने में कामयाब रही तो congress का खासा नुकसान तय है। ये डैमेज कितना बड़ा होगा ये चुनावी नतीजे के बाद पता चलेगा, लेकिन इंडी अलायंस में नए घमासान का माहौल एडवांस में बनने लगा है।
3 तारीख से congress का समय शुरू होगा और मैं बार बार कहता हूँ 135 से लेकर 175 तक congress के विधायक जीत के आएंगे और कमलनाथ जी के नेतृत्व में सरकार बनेगी।
एग्जिट पोल के ठीक बाद इस वक्त bjp नेताओं का आत्मविश्वास सातवें आसमान पर है। माना जा रहा है कि पार्टी को यकीन हो चला है कि एमपी में उसे इंडी गठबंधन के भीतर के टकराव का जबरदस्त फायदा मिलने जा रहा है।
मध्य प्रदेश में कोई कांटे की टक्कर नहीं है। भारतीय जनता पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी।
अब जरा एक नजर डालिए कि किन इलाकों में congress की उम्मीद सपा की वजह से टूट सकती है। ये वो जिले और विधानसभा सीटें हैं जहां खुद अखिलेश यादव प्रचार के लिए पहुंचे और जहां समाजवादी पार्टी की अच्छी खासी पकड़ रही है। 26 सीटों वाले एमपी के बुंदेलखंड में अखिलेश यादव ने सबसे ज्यादा प्रचार किया। एसपी अध्यक्ष ने यहां ओरछा, छतरपुर, खजुराहो, दमोह, पन्ना, जतारा और गुन्नौर में चुनावी सभाएं की थी। वहीं अखिलेश ने 30 सीटों वाले विंध्य क्षेत्र में भी धमक दिखाई थी। रीवा और चित्रकूट में उन्होंने रैलियां की। 36 सीटों वाले मध्य भारत इलाके में भी एसपी अध्यक्ष ने ताकत दिखाई। उन्होंने बुधनी और चंदला में सभाएं की थी, जबकि 38 सीटों वाले महाकौशल के कटनी में अखिलेश ने चुनावी सभा कर यह साफ कर दिया था कि वे एमपी में चुनाव लड़ने नहीं बल्कि जीतने आए हैं।
और हम भरोसा दिलाते हैं, निवाड़ी जिताइए, हम लोग मध्य प्रदेश से हटेंगे नहीं। उत्तर प्रदेश की तरह मध्य प्रदेश में भी हम लोग अपनी पार्टी बनाने का काम करेंगे।
मध्य प्रदेश के चुनावी नतीजे के बाद इंडी गठबंधन के भविष्य पर नए सिरे से अटकलें लगने की शुरुआत हो सकती है, क्योंकि अगर congress ने अखिलेश यादव पर हमला बोला तो अखिलेश भी चुप रहने वाले नहीं। और अगर इंडी गठबंधन की आपसी जंग यूपी तक पहुंच गई तो 80 लोकसभा सीटों वाले इस राज्य में एकजुट विपक्ष bjp को कैसे चुनौती देगा, ये समझा जा सकता है।
समाज।
तो यूएई की COP28 summit में तेजी से बदलते क्लाइमेट की चिंता को लेकर दुनिया भर के देश जुटे। pm modi भी इस समिट में शिरकत करने पहुंचे। जिस तरह से केमिस्ट्री मोदी के साथ दुनिया के राष्ट्राध्यक्षों की दिखी, वो वास्तव में भारत और मोदी पर दुनिया के एक मजबूत भरोसे की तस्वीर दिखाती है।
ये तस्वीरें pm modi के यूएई पहुंचने की हैं, जहां प्रधानमंत्री मोदी का गर्मजोशी से स्वागत हुआ। मोदी को रिसीव किया यूएई के डिप्टी पीएम सैफ बिन अल नाहयान ने। खुले बाजुओं से सैफ बिन अल नाहयान ने pm modi का स्वागत किया। ये गर्मजोशी भारत और यूएई के बीच के मित्रता संबंधों का सारांश है। इसके बाद दुबई की सड़कों पर रंग हिंदुस्तान का था, राग हिंदुस्तानी था और रुआब हिंदुस्तानी। मौका क्लाइमेट चेंज को लेकर बेहद हाई प्रोफाइल समिट COP28 का था और निगाहें मोदी पर थी, क्योंकि दुनिया के सामने खड़े जलवायु संकट के हल की उम्मीद भारत से ही बनती है। तो इस समिट में भारत का रुख क्या था, इसे आपको बताएं उससे पहले कुछ तस्वीरों पर नजर डालना जरूरी है, क्योंकि ये वो तस्वीरें हैं जो बताती हैं कि आखिर वैश्विक संकट के हल में आशा की किरण नए भारत में क्यों दिखाई दी। इसके पीछे है भरोसे और मित्रता की कमाल की केमिस्ट्री। pm modi जब दुबई में चल रहे COP28 के शिखर सम्मेलन में शिरकत करने पहुंचे तो मोदी के मित्र और यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद ने गले मिलकर उनका स्वागत किया। दोनों के बीच करीब 20 सेकंड्स की बातचीत हुई और शानदार केमिस्ट्री दिखी। इसके बाद pm modi यूएन महासचिव एंटोनियो गुतेरस से भी गर्मजोशी से मिले। फोटो सेशन के बाद तीनों आपस में बात करते रहे और पूरा वातावरण पॉजिटिव एनर्जी से भरा दिखा। मोदी का यही मित्रता जेस्चर लोगों को उनका कायल बनाता है। COP28 के शिखर सम्मेलन में हर देश के राष्ट्राध्यक्ष से pm modi की मुलाकात अपने चिर परिचित अंदाज में हुई, जो मित्रता के भावनाओं से भरी दिखी। फिर चाहे वो उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति शवकत मिर्जियोयेव हों, बहरीन के राष्ट्रपति हमद बिन खलीफा हों, जॉर्डन के किंग इब्न अल हुसैन हों, नीदरलैंड के प्रधानमंत्री मार्क रूटे हों या श्रीलंका के राष्ट्रपति रनिल विक्रमसिंघे, सभी से मोदी पूरे गर्मजोशी से मिले। बीते करीब 10 सालों में दुनिया बखूबी समझ चुकी है कि pm modi का भावनाओं से भरा संवाद ही भारत का संवाद है, भारतीयता का संवाद है। असली भारत ऐसा ही है, पूरी दुनिया को अपने परिवार का हिस्सा मानने वाला। यही वजह है कि मोदी जहां जाते हैं मित्र बनकर छा जाते हैं, लेकिन गंभीर मुद्दों पर अपनी बात बेबाकी से करते हैं, फिर चाहे वो युद्ध हो या जलवायु परिवर्तन का मुद्दा।
ग्लोबल साउथ के देशों की अपेक्षा है कि क्लाइमेट चेंज का मुकाबला करने के लिए विकसित देश उनकी अधिक से अधिक मदद करें। ये स्वाभाविक भी है और न्यायोचित भी है। फ्रेंड्स, G20 में इसे लेकर सहमति बनी है कि क्लाइमेट एक्शन के लिए 2030 तक कई ट्रिलियन डॉलर क्लाइमेट फाइनेंस की आवश्यकता है।
चूंकि समिट क्लाइमेट चेंज विषय को लेकर थी, लिहाजा भारत ने ग्लोबल साउथ के लीडर के तौर पर अपनी बात रखी। लेकिन सच ये है कि वैश्विक शांति से लेकर युद्ध के मुहाने पर खड़ी दुनिया के लिए मोदी एक ऐसे किरदार हैं जिनके पास दुनिया की समस्याओं का व्यावहारिक हल दिखता है। COP28 summit से पहले की ये तस्वीरें देखिए। pm modi के साथ हैं कतर के अमीर शेख तमीम इब्न हमद अल थानी। मोदी और अल थानी गंभीर मुखमुद्रा में बात कर रहे हैं। बातचीत करते दोनों वेन्यू की तरफ बढ़ते हैं। ऐसी तस्वीरें इसलिए हजार अर्थों के साथ उतरती हैं क्योंकि कतर में मौत की सजा पाए 8 पूर्व सैनिकों को वापस लाने की पूरी कोशिश भारत कर रहा है। वहीं हमास इजराइल जंग के बीच कतर जहां मध्यस्थ की भूमिका में है, तो भारत भी शांति की पुरजोर वकालत हर मंच से करता रहा है। बीते 9 सालों से ज्यादा वक्त में मोदी ने अरब ही नहीं बल्कि अफ्रीकन और पश्चिमी देशों से नए भारत का परिचय कराया है। ये वो भारत है जो बहिर्मुखी है और नई संभावनाओं से भरा है, संवेदनशील है और सकारात्मक भी। यही वजह है कि COP28 summit में मोदी के 4 भाषण हैं, इसके साथ ही 7 द्विपक्षीय वार्ताएं हैं और वहां पहुंचे अलग-अलग देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ अनौपचारिक मीटिंग्स भी हैं। जाहिर है इन मीटिंग्स में बात सिर्फ जलवायु परिवर्तन को लेकर तो नहीं होगी, कई और मुद्दे भी होंगे जिस पर अनौपचारिक चर्चाएं हो सकती हैं। ग्लोबल साउथ के लीडर के तौर पर भारत अपनी पहचान मजबूत कर रहा है। जलवायु परिवर्तन एक ऐसा मुद्दा है जिसे लेकर विकसित देशों की उदासीनता सबसे ज्यादा दिखती।